सही वक्त पर सही केर करना किसी भी बीमारी का बहतरी निलाज साबित हो सकता है डॉक्टर सुनील्स पीडियाट्रिक क्लिनिक आपके बच्चों की सहत हमारी जिमेदारी हमारे यहाँ पेनलेस वक्सिनेशन, कंसल्टेशन और डेकेर जैसे तमाम सर्विसेज मौजूद है डॉक्टर सुनील्स पीडियाट्रिक क्लिनिक 15 मैनें स्कॉयर ओपोजिट ओलिव हॉस्पिटल नानाल नगर हैदरबार जिले परिशत रुकने से सियासी इनिंग शुरू करने वाले रेवन त्रेडी 17 साल में चीफ मिनिस्टर के औहरे तक गए पहुँच रेवन त्रेडी ते लंगाना के हुँगे चीफ मिनिस्टर कल साथ दिसम्बर को होगी हलब बड़दारी कॉंग्रेस खायदिन और कारकुनों का ज़शन ग्रूप टू इम्तिहान के लिए तमाम इंतिजामात मुकमल 6 और साथ दिसम्बर रियासत के 33 अजला में इम्तिहान का इनिखाद रेवन त्रेडी से सी पी आई खायदिन की मुलाखाद तश्कीले हुकुमत और कॉंसिल में नुमाइंदगी परकी बाक्षी तूफ़ान मीचौंग के जरिया सरते लंगाना में शदीद बारिश रेड अलर जारी हुकुमत की तब्दिली के साथ ही अखलियती बहबूत के आहरेदारों में हल चल अहदों पर बर्खरारी की पैर हुई मैकुमे में दाफिले के लिए कई और दार तया कौंग्रेस सरकाने सिम्ली और खायदीन से रब्द गोगा मेरी के खतले के खिलाफ एहतिजाज करनी सिना ने आज जैपूर और महाराज़्टर में बंद का किया ऐलान राहूल गांदी को आम इंतिखाबाद बीजेपी के खिलाफ लड़ना चाहिए के लेला के वज़ियाला पनाराई विजियन का बयान शाही इदका मस्जित क्रिशन घूमी तनाजिया वागबोर्ट से जवाब तलब अखिलेश यादो को लहबाद हाई कोर्ट से मिली राहत यूपी हुकमत से जवाब तलब तूफान में चौंग से चेनाई में जबरदस्ते तबाही आठ अफराद की मौत कारे पानी में बह गए गए और एरपोर्ट में पानी हिंदुस्तान समेट 25 मौमालिक के सफ़र से हैतियाद बरतें सौधी इदारे सहत का मश्विरा ट्रेडिशनल ग्लासे से जान चुड़ाए और चले आए आपके आँखों का मुहाफिस विनायका नेत्रलया आई होस्पिटल जहां highly expert senior cataract and retinal surgeon डॉक्टर उदया स्री जी की निगरानी में आपकी आँखों को नई जिंदगी दी जाती है advanced technology के जरिए आपके आँखों का check-up और treatment किया जाता है ओप्टिकल्स की services भी हमारे पास मौजूद है विनायका नेत्रलया आई होस्पिटल 15 men in square opposite olive hospital नानाल नगर हैदरबाद अधर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो यहाँ पर red color का subscribe बटन दिख रहा है उसे click करे और हमारे चैनल को subscribe कीजे और साथ ही साथ बेल आइकन को भी click कीजे जिससे आपको ताजा ताजा अपडेट मिलती रहे